Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Priyanka. सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं cc cream की कंपेयर वीडियो, जो कि मैं elle 18 एंड लैक्मे की nine to five cc cream की कंपेयर वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये दोनों जो cc cream है ये आ, कैसा काम करता है आपकी स्किन पे, आपको इसका रिजल्ट कैसा मिलेगा एवरीडे में, कौन सा सबसे ज़्यादा अच्छा है, वो ही मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। तो सबसे पहले बात करते हैं cc cream की। तो ये आ, आपको नायका पे मिल जाएगा। आप इसे लोकल आ, मतलब जो लैक्मे के जो शॉप्स है आपके घर के सामने, वहाँ से भी ले सकते हैं, दोनों ही आपको मिल जाएगा। एंड इसे आप नायका से भी परचेस कर सकते हैं। तो दोनों cc cream ही आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे मिल जाएगा। ओके, एंड लैक्मे का जो cc cream है ये नाइन ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी में आता है। इसका पैकेजिंग आप देख सकते हैं। एंड ये है elle 18 की cc cream जो कि नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसका एम आर पी है, जो कि एटीन ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ ही आती हैं। थोड़ा सा लैक्मे से ये थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा सा ज़्यादा इनका प्रोडक्ट है। एंड लैक्मे का थोड़ा सा छोटू सा प्रोडक्ट है, लेकिन प्राइस इनका एग्जैक्टली सेम है। ओके, एंड दोस्तों ये जो cc cream है ये आप डेली बेसिस पे अप्लाई कर सकते हैं। ये डेली प्रोडक्ट है, मतलब आपको कोई भी उतना foundation कंसीलर की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऑफिस जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, घर पे भी थोड़ा बहुत मेकअप करना पसंद करते हैं, तो आप सीसी या bb cream से अपना मेकअप जो है वो आप डेली यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आज वही बताऊंगी कि इन दोनों में से कौन सा अच्छा cc cream होगा, कौन सा आप ले सकते हैं एंड आपके लिए अच्छा रहेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज कर लेती हूँ। मैं एक साइड लैक्मे की cc cream अप्लाई करूँगी एंड एक साइड मैं करूँगी elle 18 की cc cream अप्लाई। सो मैं यहाँ पे लैक्मे के जो पीच मिल्क है वो मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझसे कमेंट किए थे कि लैक्मे अच्छा है या elle 18 अच्छा है, तो उसी विषय में मैं आज इस वीडियो में आपको क्लियर कर दूंगी कि कौन सा बेस्ट cc cream है, लैक्मे या तो फिर elle 18, एंड मेरी कौन सी फेवरेट है। तो मैंने अच्छी तरीके से अपनी स्किन को जो है ना वो मैंने मॉइस्चराइज कर लिया है।
ओके, दोनों साइड मैंने मॉइस्चराइज कर लिया है। आपको प्राइमर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। डेली बेसिस पे आप सिर्फ मॉइस्चराइज़र एंड सनस्क्रीन यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप cc cream यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों cc cream एक बहुत ही लाइट कवरेज क्रीम है जो कि आपको एवरीडे के लिए एक मेकअप लुक दे देती हैं। आपको मतलब आप कहीं भी जा रहे हैं, थोड़ा बहुत आपको टचअप की ज़रूरत है, स्किन को थोड़ा सा इन्हेंस करने की ज़रूरत है, तो आप cc cream से अपना मेकअप जो है वो आप आराम से कर सकती हैं। एंड डेली के लिए ये बहुत ही अच्छा cc cream है। एंड uh, इनका प्राइस भी बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल आती है, 99। टीनेजर्स के लिए बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है जो कि एवरीडे वाला प्रोडक्ट है। एंड टीनेजर्स को उतना foundation की ज़रूरत होती नहीं है, तो पार्टी के लिए या तो फिर कहीं जाने के लिए cc cream is best product. तो दोस्तों ये जो cc cream है ये है elle 18 की cc cream. मैं सबसे पहले elle 18 का आपको मैं यूज़ करके दिखाऊंगी। तो इसका पैकेजिंग आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरीके की पैकेजिंग के साथ आती है जो कि बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। ये कार्डबोर्ड बॉक्स के साथ आती हैं, लेकिन वो मैंने फेंक दिया है। एंड elle 18 यहाँ पे लिखा गया है, गेट इवन cc cream यहाँ पे लिखा गया है। इनकी इंडिविजुअल रिव्यू भी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं दोस्तों। एंड इनका प्राइस लिया है ninety nine rupees, eighteen gram product है इनका। एंड इन्हें मैंने नायका से परचेस किया है दोस्तों। एंड ये गेट इवन cc cream है जो कि स्किन क्रीम है, मेड इन इंडियन प्रोडक्ट है ये। ओके, एंड सबसे बड़ी बात है इनका कोई शेड नहीं आता है, ये सिर्फ और सिर्फ एक ही शेड में आता है, जो कि मुझे थोड़ा सा ख़राब लगा क्योंकि इसमें कोई और शेड नहीं है। लेकिन भगवान की कृपा से ये मेरी स्किन पे मैच हो गया था, तो ये मेरी स्किन पे अच्छा लगने लगा, मैच अच्छी तरीके से हो गया था। तो मैं अभी इसे ही आपको अच्छी तरीके से अप्लाई करके दिखाऊंगी। तो मैं तो मैं इस साइड elle 18 की जो cc cream है वो मैं अप्लाई करूंगी। तो आप देख सकते हैं इन्हें कुछ आप इस तरीके से ओपन कर सकते हैं एंड थोड़ा सा ही लगता है। इनकी खुशबू बहुत अच्छी है। ओके, एंड इसमें कोई शेड नहीं आता है। मैं आपको सारे ही डिटेल्स बता रही हूँ, फिर भी अगर कोई क्वेश्चन अगर आपको हो तो आप मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा, मैं उसकी आंसर आपको ज़रूर दूंगी। ओके, सो मैं अभी इसे ब्लेंड करूँगी। सो, ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ कवरेज है, आप देख सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा वाइटिश कवरेज है।
And CC BB cream को आप आ, अपने हाथों से ही यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई ब्यूटी ब्लेंडर या तो फिर कोई ब्रश की ज़रूरत नहीं है आपको। डेली के लिए आप इन्हें बस अपने दोस्तों ये थोड़ा सा आपको वाइट कवरेज लग रहा होगा, लेकिन थोड़ी देर में ये आ, सेट हो जाता है स्किन पे। ओके, ब्लेंड करते करते आपको अपना शेड दिखेगा। आप देख सकते हैं इसका क्वालिटी कि ये ना कुछ इस तरीके से आ, होता है ब्लेंड करने के समय में। तो इसका जो क्वालिटी है <clears throat> वो ऐसा है कि ये तुरंत ब्लेंड उतना अच्छी तरीके से नहीं होता है, आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा इसे ब्लेंड करने में। एंड ये थोड़ा सा ऐसे ऐसे से होता है जो कि आप देख सकते हैं ये इजीली ब्लेंड नहीं होता है। लेकिन ये जब आप शुरुआत में जब इसे आप हाथों में लेंगे तो इसे जब आप ब्लेंड करेंगे तो आपको लगेगा कि ये बहुत ही ज़्यादा बटरी, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये थोड़ा सा टाइम लेता है ब्लेंड करने में, लेकिन ये ब्लेंड हो जाता है दोस्तों। इससे आप बिल्कुल भी मत घबराइए, ये अच्छी तरीके से ब्लेंड हो जाता है, लेकिन थोड़ा सा टाइम लेता है। सो, मैंने इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लिया है। तो थोड़ा थोड़ा सा ना प्रोडक्ट जो है वो थोड़ा थोड़ा सा आ, उसका जो रबड़ का तरह ना वो निकल रहा था, तो ब्लेंड ये अच्छे तरीके से आ, मतलब उतना जल्दी तो होता नहीं है, तो बहुत ही मुश्किल से हुआ है। एंड जितना भी प्रोडक्ट मैंने लगाया था आप देख सकते हैं कि आ, मेरी स्किन का कलर हो गया है वो पूरा एकदम ही वाइटिश जो शेड आपको दिख रहा था ना वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है, क्योंकि ये ब्लेंड करते करते ऐसा ही इसका जो लुक्स है ना वो आता है। इनका जो आ, मतलब ब्लेंड करने के समय जो इनका जो रबर की तरह वो प्रोडक्ट हो जाता है ना वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। लेकिन ब्लेंड करने के बाद ये एकदम ही स्किन का तरह ही दिखता है। तो ये ओके ओके सा प्रोडक्ट लगता है मुझे, बस मैंने परचेस कर लिया था तो इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ, लेकिन ये उतना भी मैं ख़ास नहीं बोलूँगी। एंड मैंने एक बार ना इसे बिना मॉइस्चराइज़र के भी यूज़ किए थे तो ये बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड हुआ था। elle 18 की जो cc cream है, ये आप बिना मॉइस्चराइज़र के अगर यूज़ करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लेंड होगा। लेकिन अगर आप इसे मॉइस्चराइज़र के साथ अच्छी तरीके से अगर आपने मॉइस्चराइज़र किया है अपनी स्किन पे, अगर आप उसके ऊपर अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं तो ये प्रोडक्ट एकदम से निकल जाता है, एकदम से हाथों में आ जाता है एंड बिल्कुल भी ब्लेंड होने का नाम नहीं लेता है। एंड इसका जो रबर की तरह जो प्रोडक्ट है ना, वो रबर की तरह हो जाता है, जो बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो आ, मैंने थोड़ा सा ही मॉइस्चराइज़र इसीलिए अप्लाई किया है, लेकिन उसके बाद भी इन्होंने बहुत ज़्यादा टाइम लिया है एंड ब्लेंड उतनी अच्छी तरीके से हुआ नहीं है, जब आप देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, अगर आप इसे ट्राई करना चाहें तो आप कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं आपको लैक्मे की cc cream दिखाऊंगी। सो, लैक्मे की जो cc cream है उन्हें अप्लाई करने से पहले मैं अच्छा आ, अच्छी तरीके से यहाँ पे मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। मैंने elle 18 की cc cream की इंडिविजुअल रिव्यू किया था, मैंने आपको बताया था कि ब्लेंड करने में थोड़ा सा दिक्कत होती है। सो, मैंने अच्छी तरीके से यहाँ पे मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लिया। तो ये रहा दोस्तों लैक्मे की cc cream, आप देख सकते हैं ये है Lakme 9 to 5 CC complexion care cream, जो कि all in one instant skin stylist है ये। एंड इसमें एस पी एफ थर्टी भी आपको मिलता है, जो कि आपको सन प्रोटेक्शन से बचाती हैं। एंड मेरा जो शेड है वो है ज़ीरो थ्री ब्रॉन्ज, जो कि परफेक्ट शेड है। एंड ये एंड uh, सबसे बड़ी बात है कि लैक्मे की जो cc cream है इसमें आपको शेड मिल जाएंगे जो आपको elle 18 की cc cream पे नहीं मिलेंगे। एंड चलिए इसे मैं अप्लाई करती हूँ। तो इसे कुछ आप इस तरीके से ओपन करेंगे। एंड इनकी पैकेजिंग मुझे बहुत ही पसंद है, इनका काम भी मुझे बहुत पसंद है। लैक्मे की cc cream बहुत ही अच्छी है। फिर भी मैं आज आपको elle 18 के साथ कंपेयर करके बताऊंगी कि कौन सी सबसे ज़्यादा बेस्ट है। elle 18 तो मुझे उतना ख़ास नहीं लगता है, मुझे लैक्मे ही पसंद है।
मुझे पता है कि इनका जो काम है वो बहुत ही अच्छा रहेगा, इनका परफॉर्मेंस elle 18 से ज़्यादा। तो मैंने ले लिया है अपने हाथों में, आप देख सकते हैं। एंड ये एग्जैक्टली मेरी स्किन का ही शेड है जो कि बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। कितना अच्छा बटरी वाला इनका टेक्सचर है, आप देख सकते हैं। वाओ। एंड इनका जो एप्लीकेशन है आप देख सकते हैं, एकदम स्मूथली ब्लेंड हो गया। दो सेकंड में कोई भी आपको प्रोडक्ट ये उभर के नहीं आ रहा है, प्रोडक्ट कोई भी रबर की जैसा नहीं हो रही है, एकदम जैसे कि क्रीम foundation होते हैं ना, वैसा ही इनका टेक्सचर है। लैक्मे की cc cream से तो कोई कंपेयर हो ही नहीं सकता है elle 18 का, मतलब लैक्मे की cc cream is best, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप जस्ट मेरी स्किन देख सकते हैं, मेरी स्किन देख सकते हैं आप, एकदम से मेरी स्किन का शेड है ये, एकदम से ब्लेंड भी हो गया है ये। कितना अच्छा कवरेज भी दिया है। आप elle 18 की cc cream अप्लाई करने के बाद मेरी आंखों की जो डार्क सर्कल है आप देख सकते हैं वो दिख रहा है, लेकिन लैक्मे की cc cream यूज़ करने के बाद आप देख सकते हैं एंड ब्लेंडेबिलिटी आप देख सकते हैं इनकी कितनी ज़्यादा औसम है। सो, ये दो सेकंड में ही ब्लेंड हो गया है, आराम से ब्लेंड हो गया है। इसने बहुत ही अच्छा एक कवरेज भी दिया है जो कि लैक्मे की cc cream है। एंड इसने बिल्कुल मेरी स्किन का कलर ही आ, मुझे दिया है, एकदम से ही आप देख सकते हैं कोई भी वाइटिश कलर इसमें नहीं है एंड कोई भी ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं लग रहा है कि मैंने कुछ अप्लाई किया है, एकदम ही नेचुरल लग रहा है। एंड इसके ऊपर मैं पाउडर सेट करके थोड़ा सा lipstick, मस्कारा एंड आईब्रो करके मैं कहीं भी जा सकती हूँ। एंड इस तरीके से ही cc cream जो है वो लगाया जा सकता है एंड आप भी इन्हें ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। तो अभी जो आप देख सकते हैं, आप पास से देख सकते हैं दोनों का डिफरेंस। एंड elle 18 की जो cc cream है आप देख सकते हैं इसने मुझे उतना ज़्यादा कवरेज नहीं दिया है जितना लैक्मे ने दिया है। एंड लैक्मे का कवरेज थोड़ा ज़्यादा है।
जो कि आप देख सकते हैं दोनों जो क्रीम है ये कुछ इस तरीके से क्रीम है एंड लैक्मे का कुछ ज़्यादा ही मुझे पसंद आ रहा है। एंड लैक्मे का जो cc cream है उन्हें अप्लाई करने से पहले मैंने बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़र यूज़ किया, आपके सामने ही मैंने किया, उसके बाद भी इसका एप्लीकेशन आप देख सकते हैं। एंड elle 18 का जो cc cream है आप देख सकते हैं इसने उतना ज़्यादा आई डार्क सर्कल को कवरेज नहीं दिया है। एंड ब्लेंडिंग करने के बाद इसका जो कलर है वो भी थोड़ा-थोड़ा फेड हो गया है ब्लेंडिंग करने के बाद। एंड इनका थोड़ा सा रबर की तरह इनका प्रोडक्ट जो है वो निकलने लगता है, जो कि मैं टेन ऑन टेन दूंगी लैक्मे को, क्योंकि लैक्मे की cc cream बहुत ही अच्छा काम किए हैं। इनका पैकेजिंग थोड़ा सा छोटू सा है, लेकिन प्राइस इनका नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है। नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको इतना छोटा सा पैकेजिंग मिल रहा है। एंड ये जो क्रीम है ये आ, आपको बस थोड़ा सा ही लगता है, आप थोड़ा सा अपने फिंगर पे लेके फुल फेस आप इससे मेकअप कर सकते हैं डेली बेसिस पे। ओके, तो मैं लैक्मे को ही ज़्यादा प्राइस दूंगी। इनका काम, इनका सब कुछ मुझे अच्छा लगा है, बहुत ही अच्छा कवरेज दिया है। सबसे बड़ी बात है इसका जो शेड है वो आपको बहुत ज़्यादा शेड ये आपको मिल जाएंगे, ब्रॉन्ज मिलेंगे और भी हनी शेड है इनका, वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। अगर आप मेरी कम्प्लेक्शन की हैं तो आप ब्रॉन्ज शेड जो है आप ट्राई कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा कलर ये आपको देता है। तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा है लैक्मे का cc cream. ओके, एंड कितना ज़्यादा ग्लो दे रहा है, दोनों ही क्रीम ग्लोइंग है, लेकिन elle 18 से भी ज़्यादा मैं लैक्मे को ज़्यादा प्राइस दूंगी, क्योंकि लैक्मे की जो cc cream है वो ब्लेंड बहुत अच्छे तरीके से करती हैं। अगर प्रोडक्ट ब्लेंड ना करे अच्छे तरीके से तो स्किन बहुत ज़्यादा गंदा दिखने लगती है एंड प्रोडक्ट अगर ब्लेंड ना हो तो वो दिखते हैं, तो ये चीज़ मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है। तो ब्लेंड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है प्रोडक्ट पे। दोनों का प्राइस सेम है लेकिन काम थोड़ा सा डिफरेंट है। अगर आपको elle 18 का लेना है तो आप ले सकती हैं, लेकिन मैं आपको हाईली सजेस्ट करूंगी कि आप लैक्मे की ही cc cream परचेस कीजिए। लैक्मे की cc cream ही बहुत अच्छा होता है। elle 18 से अगर आप जानना चाहती थी इनका कंपेयर वीडियो तो मैं आपको बोलूँगी कि elle 18 से भी बहुत ज़्यादा अच्छा लैक्मे का cc cream है, जो कि तुरंत ब्लेंड हो जाता है, आपको एक कवरेज देता है, आपकी शेड में ये मिलता है। एंड नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसका एम आर पी है, जो कि बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है, आप ले सकती हैं। नायका से भी परचेस कर सकती हैं, elle 18 की आउटलेट से भी परचेस कर सकती हैं। एंड इसके ऊपर आप थोड़ा सा हल्का फुल्का सा पाउडर टचअप करके आप निकल सकती हैं। तो ऑल डे के लिए ये बहुत ही अच्छा cc cream है। एंड साथ ही साथ ये आपको थर्टी एस पी एफ भी आपको इसमें मिलता है, जो कि पी ए प्लस प्लस के साथ आती हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है इनका क्रीम। सो दोस्तों, इन दोनों में से मैं लैक्मे को ही ज़्यादा प्राइस दूंगी, लैक्मे को ही मैं ज़्यादा पसंद करती हूँ अप्लाई करना। एंड elle 18 का बहुत ज़्यादा ओके ओके सा प्रोडक्ट है, मुझे उतना तो इसका काम अच्छा नहीं लगा है। ओवरऑल ये रहा मेरा आज का वीडियो जो कि लैक्मे एंड elle 18 की cc cream की कंपेयर वीडियो मैंने किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, अगर आपको कुछ हेल्प मिला है इस वीडियो से, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा मेरी वीडियो को एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मेरी आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास इजीली पहुंच सके। बेल आइकन को ज़रूर से हिट करके रखिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा मेरी इस वीडियो को अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ। एंड कोई भी क्वेश्चन हो मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। Lakme is a best CC cream जो कि आप एकदम से ले सकते हैं। एंड अगर आप elle 18 का लेना चाहें तो मैं आ, आपको मना ही करूँगी, क्योंकि elle 18 का उतना ब्लेंडेबिलिटी जो है ना वो उतना अच्छा नहीं है। अगर आप बिना मॉइस्चराइज़र के यूज़ करेंगे तो ही इसका ब्लेंड अच्छी तरीके से ये होता है, लेकिन बिना मॉइस्चराइज़र के कौन मेकअप करता है, है ना, कोई नहीं करता है उतना ज़्यादा। तो या तो फिर बहुत ज़्यादा लाइट मॉइस्चराइज़र आपको लगाना है उसके बाद ही तो हो जाता है ब्लेंड, ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत टाइम लगता है, बहुत ही दिक्कत देता है ये। तो मुझे उतना तो पसंद नहीं है, क्योंकि जल्दबाजी में एक ऐसा क्रीम की ज़रूरत है जो क्विक आपको ब्लेंड आपकी स्किन पे हो जाए, क्विक आपको कवरेज दे दे एंड आपकी स्किन का भी शेड हो, तो मैं आपको बोलूँगी कि वो लैक्मे ही है जो आपको बहुत ही अच्छा कवरेज दे देंगे दोस्तों। तो I hope कि मैं आपको समझा पाई हूँ दोनों क्रीम के विषय में। तो या तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, मैंने आपको दिखा दिया है। सो, मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय। खुश रहिए, हैप्पी रहिए एंड मेरी अनदर वीडियो जाके ज़रूर देखिए। So bye bye.